कुछ लोग कह रहे हैं साहब अब तो वो सनातनी हो गई, हिंदू हो गई, अब वो आ जाए यहां पे रह जाए। देश ऐसे नहीं चलता, pakistan ऐसे चल सकता है। अरे मर गया निज्जर, मरने दे उसको, क्यों पीछे पड़ा यार उसके? निज्जर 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 निज्जर, मैं अब मेरे मुंह से निकलेगी गाली। इसको जितनी जल्दी Bharat से निकालोगे और फिर, फिर आप एनआरसी करो। मैं आपको बता, मेरी तो सरकार से यही रिक्वेस्ट है, इसको लात मार के वापस भेजो। ऐसे कितने। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, बड़ी चर्चाओं में है ये सीमा गुलाम हैदर। सीमा गुलाम हैदर जो एक औरत पाकिस्तानी चार बच्चों को लेके pakistan से जाती है दुबई, दुबई से जाती है नेपाल, नेपाल से आती है Bharat. और ये दो चार दिन से बड़ा चल रहा है मामला साहब। कल मैं भी एक डिबेट में था जहां पे सब बातें हुई, सामने पाकिस्तानी थे। देखिए, मैं दो चार चीजें आपको बताना चाहता हूं इसके मामले में जो आप समझ लीजिए, और ये चीज बड़ी खतरनाक है, बड़ी खतरनाक है। मैं ये नहीं कह रहा कि सीमा गुलाम हैदर खतरनाक है, मैं वो बात नहीं कर रहा। कुछ गलतियां हमारी हैं, पाकिस्तानी तो हैं ही जैसे पाकिस्तानी हैं, और बीच में क्या एंगल है ये मैं आपको आज समझाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, सबसे पहले अपनी गलतियों से शुरू करते हैं। लोग यहां पे बड़े इमोशनल हो रहे हैं साहब, वीर ज़ारा की फिल्म आ गई है साहब दोबारा, गदर फिल्म की स्टोरी दोबारा चल रही है, हाँ, तारा सिंह चला गया साहब वहां पे, वो तारा सिंह की जगह कोई और आ गई यहां पे, what ever the case में। तो भाइयों एक बात सुनो मेरी, और ध्यान से मेरी बात सुनना, क्योंकि ये देश के आंतरिक सुरक्षा की बात है, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं साहब अब तो वो सनातनी हो गई, हिंदू हो गई, अब वो आ जाए यहां पे रह जाए। देश ऐसे नहीं चलता, pakistan ऐसे चल सकता है, Bharat ऐसे नहीं चल सकता। आप लोगों की मानसिकता गलत है। वो हिंदू बने, वो मुसलमान बने, सिख बने, ईसाई बने, अगर गलत है तो गलत है तो गलत है, उठा के बाहर फेंको। और अब मैं आपको बताता हूं क्यों, मैंने पहले भी डिस्कस करा था, लेकिन लोग ना, लोग इमोशनल हो जाते हैं यहां पे, लोग इमोशनल हो जाते हैं। वीर ज़ारा की फिल्म चल रही है इनके दिमाग में। अरे सुनो यार, एक फिल्म और असली जिंदगी में जमीन आसमान का फर्क होता है। कितनी सीमाएं इसके पहले आ चुकी हैं Bharat के अंदर, आप गारंटी दे सकते हैं? मैं आपसे पूछ रहा हूं जो आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं, आप गारंटी दे सकते हैं कितने ऐसे बंदे pakistan से नेपाल के रूट से वापस India रखे हैं? आप गारंटी दे सकते हैं इसकी? कौन कहां पे कौन सा स्लीपर सेल चला रहा है आपको पता है इसके बारे में? मुझे तो नहीं पता, लेकिन अगर पांच लोग आ सकते हैं, एक सीमा अपने साथ चार बच्चे लेके, अगर पांच लोग आ सकते हैं तो पांच हजार भी आ सकते हैं, है कि नहीं? तो सबसे पहले हां, नेपाल का जो बॉर्डर का गैप है यह हमें पूरा करना पड़ेगा। यह किसी तरीके से हमें इंटेलिजेंस के सोर्सेज ऐसे करने पड़ेंगे कि यह सब मामला रुक जाए।
और आगे से कोई गलत फायदा ना उठा पाए नेपाल के बॉर्डर का। लेकिन दोस्तों, लेकिन मैं ये सीमा गुलाम हैदर के बारे में दो चार चीजें बोलना चाहता हूं। सबसे पहले कल इसने पॉइंट बोला डिबेट में कि उसका भाई पाकिस्तानी आर्मी में हवलदार है और उसने बोला कि उसकी भर्ती 2022 में हुई थी। ये डायरेक्टली 2022 में, आज 2023 है, ये एक साल में हवलदार बन गया। मैं आपको एक बात बताता हूं पाकिस्तानी फौज के बारे में। ब्रिटिश Indian Army थी उन्नीस सौ सैंतालीस में, ब्रिटिश Indian Army थी। आजादी के बाद उसी ब्रिटिश Indian Army का एक धड़ा बन गया Indian Army और दूसरा धड़ा बन गया पाकिस्तानी आर्मी। आज की तारीख में भी, आज की तारीख में भी इनका रैंक स्ट्रक्चर लगभग सेम है, लगभग सेम है, ठीक है। इनके कस्टम ट्रेडिशंस काफी हद तक सेम है, इनके रेजिमेंटेशन काफी हद तक सेम है। जो कॉन्सेप्ट ऑफ रेजिमेंटेशन मैं उसकी बात कर रहा हूं, कई चीजें बदली हैं, उन्होंने इस्लाम डाल दिया अपनी फौज के अंदर, तो उससे कई चीजें अभी नमाज वमाज पढ़ते रहते हैं परेड के बीच में, वो अलग चीज है। लेकिन अभी भी रेजिमेंटल सिस्टम्स एंड कस्टम्स बहुत सारे हैं जो पाकिस्तानी और Indian Army के सेम हैं। मैं ये बात जानना चाहता हूं कि 2022 की भर्ती 2023 में हवलदार कैसे बन गया भाई, किस तरीके से बन गया? फिर कहती है अच्छा आप बात करेंगे, हो सकता है साहब किसी लेवल पर डायरेक्ट एंट्री होती है, किसी लेवल पर डायरेक्ट एंट्री होती है। वो कहती है कि नहीं, उसकी नौकरी भी पक्की नहीं हुई है, वो टेम्पररी है, ये वो कहती है। ये कौन सी नौकरी है यार, मुझे तो आज तक समझ में नहीं आया। अच्छा दूसरी चीज, आपने देखा है कि वो हिंदी कितनी बढ़िया बोलती है। वो कहती है मैं बलूचिस्तान में रहती हूं, किसी भी शहर से चार पांच सौ किलोमीटर दूर, कि कोई पता ही ना लगा पाए वो है कहां की। कौन जाएगा बलूचिस्तान के अंदर ढूंढने के लिए भाई? फिर कहती नहीं मैं कराची में रहती थी। अच्छा अब मैं आपको एक बात बताता हूं, छोटी सी बात। वो हिंदी ऐसे बोलती है जैसे कोई भारतीय बोलता है। उर्दू और हिंदी बहुत मिलती जुलती है। अगर कोई उर्दू बोलेगा आप समझ सकते हैं, अगर कोई आप हिंदी बोलेंगे वो समझ सकते हैं, राइट, अगर pakistan में कोई है। लेकिन मैं आपको बात बताता हूं, जो ये शब्द इस्तेमाल करती है, मेरा भाई पाकिस्तानी सेना में है, इसने फौज नहीं बोला, इसने सेना बोला। सेना एक टिपिकल हिंदी वर्ड है। ऐसे ये आप, मैंने तो, आप जरा छोटा सा ही देखिए जरा किस तरीके से ये जो सीमा गुलाम हैदर है किस तरीके से बातचीत करती है, ये आप सुनिए जरा।
पंडित ने हिंदू रीति रिवाजों से आपकी शादी करवाई। मुझे बताइए कि उस रीति रिवाज के बारे में आप पहले से कितना जानते थे? क्या हिंदू रीति रिवाजों के बारे में सचिन ने आपको बताया था पहले?
बिल्कुल बताया था सात फेरों के बारे में। वैसे मैं मैंने बहुत इंटरेस्ट रखा है इनकी मतलब धर्म में। हाँ। मैं वहाँ रह के भी यहाँ की चीज़ें, नवरात्रि हो, करवा चौथ हो, होली हो, ये सब इनके मनाते थे हम दोनों साथ में। हाँ, हाँ इन्होंने मेरी एक ईद मनाई थी मेरे साथ, जब हमारी शुरू बात हुई थी तो इन्होंने एक वाइट सूट सिलवाया था। उसके बाद उन्होंने मेरे को ईद नहीं मनाई। हाँ, मैंने इनके हर त्यौहार मनाए वहाँ रह के भी, मैं बरती भी रही हूँ।
तो आपको ज्यादा बेहतर क्या लगा, Bharat का कल्चर या pakistan का?
अब मैं उस कल्चर की मतलब बुराई तो नहीं कर सकती सर, आपको पता है मीडिया है, बाकी यहाँ आके मुझे बहुत अच्छा लगता है और बहुत अच्छी फीलिंग आती है यहाँ पे।
बेहतर कौन सा लगा?
आपने देखा दोस्तों उसको बोलते हुए? ये जो लड़की है, ये जो औरत है, ये लगातार बोलती है, परफेक्ट हिंदी बोलती है, इसकी हिंदी में कोई गड़बड़ नहीं है। आप अगर ये हिंदी, ये तो इसका ये जो सचिन मीना है, ये सचिन मीना चला गया वकील के पास और वकील को बता दिया यह पाकिस्तानी है, वरना वरना किसी के बाप को नहीं पता लगना था पाकिस्तानी India में आके बैठी है। वो तो भला हो सचिन मीना का, वो तो भला हो उस आदमी का कि उसने बता दिया कि ये पाकिस्तानी है, चाहे उसने मन से बताया हो बेमन से बताया हो, लेकिन उसके मुंह से बात निकली जिसकी वजह से मामला पर्दाफाश और मीडिया पहुंच गई उसके घर में। अब वो लड़की बन गई है सेलिब्रिटी। और बीच में कितनी सीमाएं हैं यहां पे भाई, आप बताओ कितनी सीमाएं हैं Bharat में, कितने लोग हैं जो कि pakistan से नेपाल के थ्रू यहां पे आए हैं। ये बहुत बड़ा खेल हो रहा है। मैं आपको बता, बताता हूं एक बात और एक और चीज, ये तो सचिन मीना ने बता दिया। अब मैं आपको कुछ चीजें बताऊंगा जो आगे चल के होंगी, जो आपको आगे चल के पता होंगी। मैं चाहता हूं ये वीडियो आप सेव करें। मैं अभी भविष्यवाणी कर रहा हूं और ये वीडियो सेव कर रहा हूं और आप बोलना कि मेजर साहब एक महीना हो गया, आपने ठीक बोला था, आपने गलत बोला था। सचिन दबाव में है, समझ गए? सचिन मीना दबाव में है, चाहे वो कुछ भी बोले, चाहे वो कुछ भी बोले, चाहे मोदी जी से बोले उसको वापस pakistan भेज दो पर जेल में मत रखो, जो भी इनके परिवार का ड्रामा चल रहा है, जो भी इसका बाप बोल रहा है सचिन का, जो भी इसकी मां बोल रही है, फॉरगेट it, forget it. मैं आपको बता रहा हूं बंदा प्रेशर में है। मैं आपको बता रहा हूं इस लड़की के पास इस बंदे के या इसके परिवार की कुछ ऐसी चीजें हैं जिससे वो चाबी लगा रही है और ये नाच रहा है। ये पबजी से प्यार हो गया, ये सब स्टोरी है, ठीक है। अपना घर छोड़कर आती है, इसने क्यों छोड़कर आई है pakistan? और पबजी से प्यार हो गया, यानी कि ये आपने देखा होगा जब ये बात करती है ये कैमरा से डरती नहीं है। अच्छे अच्छे बड़े बड़े क्वालिफाइड लोग कैमरा के सामने कांपते हैं, उनको गिगियाने लगते हैं, उनको पता ही नहीं लगता कि साला कैमरा के सामने बोलना क्या है। ये बड़ी कॉन्फिडेंट है, ये बड़ी कॉन्फिडेंट है, जैसे किसी ने इसको बैठा के ट्रेन करा होगा। ये जिस तरीके से बोलती है ऐसा लगता है किसी ने उसको लैंग्वेज की ट्रेनिंग दी है। Somebody has trained this woman how to behave in front of camera, how to do this, how to do that, how to do this. इसको एक एक जगह ट्रेनिंग दी और ये ट्रेनिंग का असर है। ये बड़ी कॉन्फिडेंट है, ये लड़की जो है बड़ी कॉन्फिडेंट है। पर एक बात बताओ, आप में इतना कॉन्फिडेंस है, आप सब कुछ छोड़कर आ गए, चार बच्चों का फ्यूचर कुछ नहीं पता, क्योंकि एक बंदे से आपने पबजी में चैट करा था और अब Bharat आ गए। आपने दुनिया भर में और कोई नहीं मिला आपको पबजी में चैट करने के लिए। India में आपको, ग्रेटर नोएडा में आपको सचिन मीणा मिला और आपने सचिन मीणा के साथ पबजी में चैट करी, आपने बोला मुझे प्यार हो गया। ये भाई साहब बहुत बड़ा फ्रॉड है, ये पूरा मामला फ्रॉड है और आंतरिक सुरक्षा का मामला है। मेरी तो सरकार से यही रिक्वेस्ट है, इसको लात मार के वापस भेजो।
इसको लात मार के वापस भेजो फौरन के फौरन। और ये मैं आपको बताता हूं, ये तो कुछ भी नहीं है, ऐसे कितने, ऐसे कितने लोग बांग्लादेश से आके यहां पे रह रहे हैं और वो दिन दूर नहीं, क्योंकि मामला गौतम बुद्ध नगर का है, इसलिए मैं आपको साफ साफ बताता हूं आज की तारीख में नोट करना आप ये, आप ये नोट करना मेरी बात, आज से दस साल के अंदर, मैं पहले भी बोल चुका हूं, दस साल के अंदर ना हुआ यहां पे कोई एमएलए या कोई गांव का सरपंच या कुछ भी ऐसा लोकल बॉडी इलेक्शन में ना कोई बांग्लादेशी बन गया तो मेरा नाम बदल देना। दस साल की बात है बस। जितनी तेजी से ये लोग आ रहे हैं और भर रहे हैं यहाँ पे ग्रेटर नोएडा में, और जगह भी आ रहे होंगे नो डाउट, और जगह भी आ रहे होंगे, लेकिन यहां पे आ रहे हैं। और आपका कल बहुत काला होने वाला है। मैं आप, I am not fear mongering, I am telling you the truth. आप जाके सड़क पे देख लो, आप मेरी बात पे विश्वास नहीं करते, सड़क पे जाके देख लो, आपको सब पता लग जाएगा। तो दोस्तों ये जो चीजें हैं ना, ये समझने वाली हैं। बड़ा ये अरे सीमा की बड़ी अच्छी लव स्टोरी है, लव स्टोरी, मीडिया भी वही चूरन खिला रहा है सीमा की लव स्टोरी, इसकी कोई लव स्टोरी नहीं है, ठीक है। शी इज पॉसिबली, मैं ये नहीं कह रहा कि मुझे कोई गारंटी है, मेरे पास कोई प्रूफ है, लेकिन she is very possibly an ISI plant, she is very possibly an ISI plant. एक गलती से एक्सपोज हो गई है और अब ये कवर अप ऑपरेशन अपना कर रही है। लेकिन क्योंकि इसकी हिंदी इतनी अच्छी है, ठीक है, इसका सब कुछ इतना अच्छा है, इतना साफ है कि ये घुल मिल के कहीं रह जाए। और स्लीपर सेल होता क्या, घुल मिल के रह जाए। स्लीपर सेल में कौन होता है? कोई पान वाला हो गया स्लीपर सेल में, कोई किसी दुकान में सेल्समैन का काम कर रहा है वो है स्लीपर सेल वाला, कोई कॉलेज का प्रोफेसर है वो है स्लीपर सेल वाला। आम लोग, आम लोग जिनको आप बोले कि अरे यार ये तो हाउसवाइफ है, ठीक है, नमस्कार नमस्कार जी नमस्कार, बस। वो आई, उसने बोला कि मेरा नाम सीमा सनातनी है, अब मैं हिंदू बन गई, अब मैं वेजिटेरियन बन गई, ठीक है। इसकी अगर आप तफ्तीश करेंगे तो अगर कोई प्रोफेशनल इससे अगर बातचीत करेगा और सुराग निकालने की कोशिश करेगा तो आपको पता लगेगा कि इसकी स्टोरी में कितने छेद हैं और ये औरत कितनी खतरनाक है। जल्दी से दो मिनट पहले सरकार इसको निकाले और वापस भेजे pakistan, क्योंकि पाकिस्तानी खुद मान रहे हैं कि हाँ ये पाकिस्तानी है, इसको भेजो फटाफट फटाफट निकालो, कोई मीडिया को जाने की जरूरत नहीं है उसके घर में, और इसको जितनी जल्दी Bharat से निकालोगे और फिर, फिर आप एनआरसी करो। मैं आपको बता रहा हूं खतरे की घंटी बज रही है, कल बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है। तारिक फतेह साहब जिनका देहांत हो गया, तारिक फतेह साहब ने मुझे, मैं वो चीज़ें नहीं बोल सकता जो उन्होंने बात बोली है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं खतरा है और बहुत जबरदस्त खतरा है। दोस्तों जो और खबर आई है Bharat pakistan की, Bharat ने pakistan को मना कर दिया, बोला कि साहब एशियन गेम्स जो है श्रीलंका में होगा। अच्छा, पाकिस्तानियों ने झूठ भी बड़ा बोला यार, भाई साहब बड़े झूठे हैं। मैं आपको बताता हूं इन्होंने करा क्या। देखो, पाकिस्तानियों ने यह करा कि सबसे पहले जय शाह को हमने इनवाइट कर लिया है। Board of Control for Cricket in India Secretary Jay Shah has accepted Pakistan's Cricket Board's Interim Management Committee Chairman Zaka Ashraf's invitation to visit Pakistan. कि भाई ये एहसान उल रहमान मजारी ने यह स्टेटमेंट दिया कि साहब हम लोगों ने, पाकिस्तानियों ने बुलाया था उसको, वो जय शाह जो है, अमित शाह जी का बेटा है वो, और वो बीसीसीआई का सेक्रेटरी है, उसको हमने इनवाइट कर दिया, उसने बोला कि मैं आ रहा हूं। ये देखिए, देखिए हेडलाइन देखिए, डॉन News की हेडलाइन है भाई साहब। उसी वक्त जय शाह का ऐलान आ गया। जय शाह ने बोला कि हमारे खानदान में रिवाज नहीं है भिखारियों के साथ उठना बैठना। End of story. Jay Shah ने बोल दिया कि मैं जा ही नहीं रहा वहां पे, क्या बकवास कर रहे हो। ये पाकिस्तानी झूठ बोल देते हैं दोस्तों, they lie through their teeth every single day. कुछ बोल देंगे कि कराची के समुद्र के अंदर तेल है, कभी बोल देंगे कि डेजर्ट के अंदर हमारा डेढ़ सौ अरब टन का कोयला पड़ा, कुछ भी बोल देते हैं ये लोग, ये कुछ भी बोल देते हैं, ये भी झूठ बोला, इनका झूठ पकड़ा गया। और वहां पे खालिस्तानी गुरपतवंत सिंह पन्नू, ठीक है, जिसके ऊपर मैंने इनाम रख रखा है, जिसकी खुपड़िया पे कितना इनाम रखी है रे सरकार तुम्हारी खुपड़िया पे गुरपतवंत सिंह पन्नू, सरकार ने रखा, मेजर ने रखा है दस हजार डॉलर। हाँ तू तो गया। एनीवे, तो दोस्तों ये स्टोरी है यहां पे। गुरपतवंत सिंह पन्नू का मामला ये है कि इसने बोला है मैं वर्ल्ड कप डिसरप्ट कर दूंगा। Pro Khalistani leader Gurpatwant Singh Pannun threatens to disrupt 2023 cricket World Cup in India in a video circulating on social media. In the video Pannun purportedly threatens to avenge the death of pro Khal. अरे मर गया निज्जर, मरने दे उसको, क्यों पीछे पड़ा यार उसके? निज्जर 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 निज्जर। मैं अब मेरे मुंह से निकलेगी गाली इसके लिए। तू छुप के बैठा रहा, मैं बता रहा हूं बेसमेंट से मत निकल, कोई ना कोई ढूंढ रहा है तेरे को। जो तुम तेरे पुराने मालिक है ना, पुराने बाप आईएसआई वाले ढूंढ रहे हैं बिल्कुल। आईएसआई के कुत्ते, they are looking for you. मैं बता रहा हूं तेरे को निज्जर के साथ बैठ के ऊपर पपलू खिलवाएंगे ये लोग, they are looking for you. Pannun तू छुप जा, बकवास कम कर, तेरे को आईएसआई निपटाने वाली, बहुत जल्दी निपटाने वाली आईएसआई तेरे को। बी सेफ, बी केयरफुल, और जब भी गाड़ी चलाए always tie your seat belt, ठीक है। अपना इंश्योरेंस इंश्योरेंस करवा ले, मेडिकल भी लाइफ भी। मैं बता रहा हूं आईएसआई तेरे पीछे पड़ी है, Pakistani ISI. They are cleaning house, I am not joking, मैं मजाक नहीं कर रहा दोस्तों। पाकिस्तानी एजेंसीज क्या कर रही हैं, they are cleaning house. वो कह रहे हैं हमें एफएटीएफ में दोबारा नहीं जाना, जितने भी एक कुत्ते बिल्ली हमने पाल रखे थे सबको निपटाओ धीरे धीरे, और खच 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 सबको मार रहे हैं। और Pannun you're on the hit list यार, मैं तो तेरी जान बचा रहा हूँ दस हज़ार डॉलर का इनाम रख के कि अगर जेल में चला जाएगा जेल में सेफ रहेगा, और ना आईएसआई वालों को कहीं मिल गया ना, they'll finish you, I am telling you. दोस्तों अब मैं बताता हूं कि ये कनाडा में इतने खालिस्तानी कैसे पहुंच जाते हैं और इनको वहां की सिटीजनशिप कैसे मिल जाती है। इन्होंने क्या करा कि एक खालिस्तानी को खड़ा करा, दो चार को खड़ा करा, दस पंद्रह को खड़ा करा, ये घुस गए पॉलिटिक्स में। और सबसे ज्यादा खालिस्तानी आपको कनाडा में मिलेंगे, सबसे ज्यादा। काम उन्होंने वही करना है, ट्रक उबर, इसके अलावा कुछ नहीं। लेकिन, और मैं ये नहीं कह रहा ये काम खराब है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि खालिस्तानियों में कोई साइंटिस्ट, कोई डॉक्टर, कोई बड़ा वकील, कोई ऐसे लोग नहीं जाते, ठीक है। उसमें वही उन्होंने काम करना है कि उन्होंने जैजी बी के गाने लगाने हैं और ऊबर, दैट्स इट, उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते ये लोग। अब मैं आपको बताता हूं एक बड़ी चीज, फोटोग्राफ दिखाइए साहब जगमीत सिंह जी की। जगमीत भाई हैं ये। ये एनडीपी है, एनडीपी यानी कि New Democratic Party, not a very original name, New Democratic Party या अल्ट्रा लेफ्ट पार्टी है, यानी लेफ्ट लीनिंग पार्टी है। ये सब झूठ है, मैं आपको बता रहा हूं, चाहे खालिस्तानी हो चाहे रेडिकल इस्लामिस्ट हो, हर जगह ये लोग अल्ट्रा लेफ्ट के साथ गठजोड़ करके रखते हैं। ठीक है, अल्ट्रा लेफ्ट मतलब, अल्ट्रा लेफ्ट का क्या मतलब होता है? जो अल्ट्रा लेफ्ट है, जो बिल्कुल हार्डकोर कम्युनिस्ट है, वो तो मजहब को मानते ही नहीं, धर्म को मानते ही नहीं। फिर ये जगमीत सिंह ने पग वग और दाढ़ी वाड़ी क्यों रख रखी है? ये कड़ा क्यों पहनता है बंदा? ये सिख धर्म की बात, ये तो अल्ट्रा लेफ्ट है। अल्ट्रा लेफ्ट कौन है? जो हार्डकोर कम्युनिस्ट, जैसे चाइनीज, चाइनीज कहते हैं स्कोप ही नहीं है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। अब तो चाइना में भी कई लोग धर्म मानने लगे, लेकिन वो कहते हैं कि धर्म कुछ है ही नहीं, there is no God, God is fake, भगवान झूठ है। अल्ट्रा लेफ्ट पार्टी, ये सब कुछ नहीं है, मैं बता रहा हूं, ये टेररिस्ट है, ये जगमीत भी टेररिस्ट है, ठीक है। और जस्टिन ट्रूडो जो है कनाडा का, ये बड़ा कमजोर लीडर है, इसकी गवर्नमेंट जो है माइनॉरिटी गवर्नमेंट है, ठीक है। तो ये जो एनडीपी है, न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी, इसने सपोर्ट कर रखा है जगमीत सिंह की पार्टी ने। ये जगमीत की फोटोग्राफ दोबारा दिखाइए एडिटर साहब। ये ये बंदा है दोस्तों जिसकी वजह से ये सब फ्रॉड चल रहा है, इसकी वजह से आराम से ये खालिस्तानी भर भर के कनाडा में सेटल डाउन हो जा रहे हैं, क्योंकि उन्हीं का बंदा वहां पे बैठा है। ये भी खालिस्तानी सपोर्टर है और ये खुल के खालिस्तान को सपोर्ट करता है। ये जो जगमीत सिंह है खुल के खालिस्तान को सपोर्ट करता है, ठीक है। मैं बता रहा हूं, ये जब भी देखिए, जब भी किसी को प्रॉब्लम होगी ना, किसी भी खालिस्तानी को कहीं प्रॉब्लम, ये जाके कनाडा आ जाते हैं। ये कनाडा आ जाते हैं क्यों? क्योंकि वहां पे जगमीत पाजी बैठे हुए हैं, इनका सपोर्ट करने के लिए, पॉलिटिकल इनको सपोर्ट देने के लिए। तो ये जो जगमीत सिंह है एनडीपी का हेड, ये असली में टेररिस्ट है। और जस्टिन ट्रूडो जो कि कनाडा का हेड है, this man is a weak man, this man is a spineless man. इस बंदे के पास उतने लोग ही नहीं है। अगर इसको प्राइम मिनिस्टर बने रहना है, इसने क्यों वो जो श्रीमती इंदिरा गांधी का जो टैबलू था जिसमें उसका असैसिनेशन की बात करी थी, जो उन्होंने दिखाया था, क्यों नहीं कंडेम करा इसने? इसने बोला नहीं जी फ्रीडम ऑफ स्पीच है ये। क्यों? क्योंकि जगमीत सिंह उसकी पार्टी को सपोर्ट कर रहा है। बिना जगमीत सिंह के वो प्राइम मिनिस्टर रहेगा नहीं, वो नीचे गिर जाएगा। और जगमीत सिंह खुद इतना तगड़ा नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर बन जाए। जिस दिन जगमीत सिंह प्राइम मिनिस्टर बन गया वो तो कनाडा का नाम खालिस्तान कर देगा, कह रहा जी आओ जी इतना ही आ जाओ सब, एवरीथिंग is good. तो ये लोग हैं, इन्होंने एक इकोसिस्टम अपना सेट कर रखा है। And all of them, Jagmeet Singh की कैंपेन फंडिंग कौन करता है आप पता लगाइए, कैंपेन फंडिंग कौन करता है इसकी? ये सब pakistan का जो ड्रग्स का पैसा है, इससे जगमीत सिंह बड़ा हुआ है। इसकी कैंपेन के फंड्स, इसके लिए पार्टी का इसके ऑफिस चलाना, लोगों को सैलरी देना, ये सब ड्रग बेच, क्यों pakistan के पास और पैसा तो है नहीं, तो ड्रग बेच बेच के। And a lot of these Khalistanis, a lot of, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, सारे सारे खालिस्तानियों की, लेकिन ये most of these Khalistanis 90% are you know drug dealers. ये क्रिमिनल्स हैं, ड्रग डीलर्स हैं, ये ऐसे पैसा कमाते हैं। ये जो खालिस्तान, सो कॉल्ड खालिस्तान कॉज है ना, ये नशे, कि उसमें उठाए। यही चीज पंजाब में करी थी आपने, चिट्टा कहते हैं पंजाब में बड़ा फेमस है, क्यों है ऐसा? ये pakistan के थ्रू ड्रग्स आ रखे हैं वहां पे पंजाब में। दोस्तों pakistan के थ्रू ड्रग्स आए, इसलिए pakistan में इतना बड़ा एडिक्शन की प्रॉब्लम है। यही प्रॉब्लम कश्मीर वैली में भी है, massive drug problem in Kashmir valley, massive drug problem. कोई इसके बारे में बात नहीं करता वहां पे, वो बात अलग है, लेकिन I am witness यार, मैं तो डी एडिक्शन सेंटर में जाके देख चुका हूं। वहां पे दो दिन गया था मैं डी एडिक्शन सेंटर में, और मैं आपको बताता हूं कि वहां पे होता क्या है यार, बहुत बुरा हाल है वहां पे, बहुत बुरा हाल है। इसी तरीके से ये पाकिस्तानी सारे ड्रग्स अपने कनाडा में बेचते हैं, खालिस्तानी इनके ड्रग नेटवर्क का डिस्ट्रीब्यूशन का बहुत बड़ा हिस्सा है, ठीक है। और ये जो खालिस्तानी हैं ये ड्रग्स का पैसा देते हैं जगमीत सिंह को, जिससे कि जगमीत सिंह एक पॉलिटिशियन बना है। ये सारा ड्रग फ्यूल्ड मामला है खालिस्तानियों का, ठीक है। तो दोस्तों इस चीज को ध्यान रखिएगा। एक तरफ सीमा गुलाम हैदर, ठीक है, जो चार बच्चों की एक sob story victim card play कर रही है, और दूसरी जगह ये खालिस्तानी, ठीक है। इन दोनों का ध्यान रखिए। और बीच में कहीं है आईएसआई, और ये गेम पूरा चल रहा है इस वक्त। मैंने सोचा आपको बता दूं, this woman is very dangerous, इसको जितनी जल्दी लात मार के देश से निकालो उतना बढ़िया। और जगमीत को व्हाट India शुड डू मैं आपको बताता हूं। सारा गेम पैसे का यार, और किसी का गेम है ही नहीं। आप कोई इंडियन बंदा खड़ा करो, ठीक है, या वहां का कनाडा का बंदा जो थोड़ा सा तगड़ा हो, ऐसा नहीं जस्टिन ट्रूडो वाला जैसे लग रहा है कि जैसे उबली हुई भिंडी type, no no no, strong है, आप उसको फंड करो। आपको क्या फर्क पड़ता है यार, कितना पैसा आपके लिए, किस दिन के लिए पैसा, आप उसको फंड करो, आप बुलाओ उसको India, आप बुलाओ उसको India, आप उसको घुमाओ फिराओ India को, उसको ग्रूम करो, उसको अपना एसेट बनाओ, उसको पैसे दे दो, बोलो कि भाई देख चार पांच साल के बाद जो चुनाव है ना, तू उसमें खड़ा होने वाला है, ठीक है, और तेरे को पैसा चाहिए, ये ले तीन सौ मिलियन डॉलर आज दे रहे हैं तेरे को, थ्री हंड्रेड मिलियन डॉलर्स तेरे अकाउंट में हमने भेजे तीन सौ मिलियन डॉलर, तू अपने पार्टी के ऑफिस हर जगह खड़े कर, हर जगह खड़े कर और पूरा मीडिया में आ जा। तू एक काम कर, तेरे को हम इतना पैसा देंगे तो कनाडा में एक टीवी चैनल ले ले, एक टीवी चैनल ले ले, एक पूरी सोशल मीडिया की टीम अपनी बना ले, पचास लोग बना ले वहां पे, और उन पचास में आप इंडियंस को डाल दो, इंडियंस तो तेज हैं इस काम में, बड़े आईटी वाईटी के काम में, ठीक है, अपना ऑफिस बना ले ये, राइट। आप इसको फंड्स दो कि ये एडवर्टाइजिंग खरीदे, न्यूज़पेपर में, टेलीविजन चैनल्स पे, सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे इसके एड्स चलें। यही ये छाए, ये बंदा जो हमारा है यही छाए, और इसके अंडर दो तीन लोग अपने, ये छाया रहे वहां पे। ये गोरा हो भूरा हो काला हो, उसको फर्क नहीं पड़ता, अपना बंदा होना चाहिए खास, राइट। अगर इंडियन हो तो और अच्छा है, कोई एनआरआई, उसको गवर्नमेंट ऑफ India फंड करे और उसको अनलिमिटेड फंड्स दे। पैसे की कोई कमी नहीं है यार, कोई पैसे की कमी नहीं है India में। बताओ कितने चाहिए, just tell them you have to आपको बिल्कुल ये जो भी India के लिए नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है वो आपका पर्सनल एनिमी है, आपका दुश्मन है, ठोको इसको पकड़ के, वो करेगा अंदर आपका काम, वो करेगा। आप हर एक चुनाव को फंड करो एट ऑल लेवल्स, कनाडा के हर एक चुनाव को फंड करो। यही चीज आप यूएस में करो, यही चीज आप ऑस्ट्रेलिया में करो, यही चीज आप यूके में करो, तब आप जीत पाओगे, तब आप पूरी तरीके से सेफ हो पाओगे। इन खालिस्तानियों को मैं बता रहा हूं, इनको मारना कम है, घसीटना ज्यादा है, ठीक है। इनको थप्पड़ कम मारने हैं, इनको जलील ज्यादा करना है, इनको तब जाके समझ में आएगा। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों आज का। अगर वीडियो पसंद आए ना तो उसको लाइक जरूर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, Bharat माता की जय।